फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए इंस्टेंट बनने वाली एक बहुत ही स्वादिष्ट बर्फ़ी की रेसिपी लेकर आई हूँ। जो लोग किसी वजह से है ना, जो देसी घी में बनी हुई मिठाइयाँ नहीं खा सकते, तो आज की रेसिपी है ख़ास आपके लिए। आज की ये वाली जो बर्फ़ी हम बनाने वाले हैं, इसे हम केवल एक चम्मच घी में बनाएंगे और इसे बनाने के लिए ना तो आपको कोई मावा की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही मिल्क पाउडर की। खाने में ये जितनी टेस्टी बनती है ना, उससे कहीं ज़्यादा पौष्टिक है और छोटी उम्र से लेकर बड़ी उम्र तक का कोई भी इसको खा सकता है। तो उम्मीद करती हूँ आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगेगी। अच्छी लगी तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फिर इस बर्फ़ी को बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमने सबसे पहले 10 से 15 लिए है बादाम और 10 से 15 ही हम इसमें डालेंगे काजू, बीस से पच्चीस हम इसमें डालेंगे किशमिश और इन सबको ना आपने जो दरदरा सा पीस लेना। ड्राई फ्रूट्स आप इसमें कोई भी है जो चाहें तो स्किप कर सकते हैं और किसी और की क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं। तो अभी हमने इसको दरदरा सा पीस लिया। इसके बाद ये हमने आधा कप लिए हैं सफ़ेद वाले तिल। आप चाहें तो इसकी जगह पे जो ब्राउन वाले तिल आते हैं ना, वो भी यूज़ कर सकते हैं। और अभी हमने इन तिल को रोस्ट नहीं किया, कच्चे तिल हैं ये। तो तिल को भी हमने दरदरा पीस लेना है। आपने इसका महीन पाउडर नहीं बनाना, इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है। ये देखिए इस तरह से पूरी तरह से हमने इसका पाउडर नहीं बनाया। तो अभी हमने तिल को भी है जो पीस लिया है। इसके बाद हम एक पैन में जो सेम कप से आधा कप डालेंगे पानी। पानी को हमने पहले अच्छी तरह से गर्म होने देना है और जैसे ही पानी गर्म हो जाता है, एक कप हम इसमें डालेंगे गुड़। गुड़ को हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लेना है, जिससे वो बहुत ही ईजिली ना मेल्ट हो जाएगा। और मीठा आप इसमें चाहें तो थोड़ा सा ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो अभी हमने देखिए इसमें कोई तार वाली चाशनी नहीं बनानी, पहले ना गुड़ को अच्छी तरह से पानी में घुल जाने देना, फिर हम इसको जो दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे, जिससे ये हल्की सी है जो चिपचिपी सी हो जाएगी। तो अभी हमने इसको देखिए दो से तीन मिनट के लिए पका लिया है। अब हम इसको ना छलनी से छान लेंगे, जिससे गुड़ की कोई भी इम्प्योरिटी होगी वो निकल जाएगी। तो अभी हम ढककर ना इस पानी को जो एक साइड पे रख देते हैं। इसके बाद हमने सेम कप के नाप से एक कप लेने हैं भुने हुए चने, और ये वाले जो चने हैं ना ऑलरेडी रोस्टेड है, इनका छिलका जो वो उतरा होना चाहिए, तो बहुत ही ईजिली ये आपको मार्केट में मिल जाएंगे। अब हम इनको भी एक बार अच्छी तरह से पीस लेंगे। इनका आपने जो फाइन पाउडर बना लेना है। तो अभी हमने देखिए चनों को अच्छी तरह से पीस लिया है। इसके बाद हमने जो कढ़ाई को गैस पे रख दिया और जो हमने तिल रखे हुए थे ना उसको इसमें एक मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे, क्योंकि वो कच्चे तिल थे तो हमने इसको जो हल्का सा भून लेना है। और साथ में ही हमने जो चने का पाउडर बनाकर रखा है चना सत्तू, वो भी इसमें डाल देंगे। चने का सत्तू भी ना प्रोटीन से भरपूर होता है, तो ये जितने भी इंग्रेडिएंट हम इसमें डाल रहे हैं सारे ही बहुत ही पौष्टिक हैं। और इसी के साथ हमने जो ड्राई फ्रूट्स रखे हुए थे वो भी इसमें डाल देंगे और इन सबको ना हमने एक से दो मिनट के लिए अभी भून लेना। इसके बाद भी हम इसको पकाएंगे। तो अभी हमने इसको देखिए एक से दो मिनट के लिए इस तरह से रोस्ट कर लिया है। थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे सौंठ का पाउडर, जो ड्राई जिंजर पाउडर आता है ना वो, और साथ में अब हम इसमें गुड़ वाला जो पानी है वो डाल देंगे।
इसके बाद हमने इसको लगातार चलाते हुए पकाना। बहुत ही जल्दी ना ये इसको सोख लेता है और इस तरह से इकट्ठा होना शुरू हो जाता है। अब इसको पकने में जो बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता, इंस्टेंट ये वाली मिठाई है जो बनकर तैयार हो जाती है। तो ये देखिए मिक्सचर इस तरह से इकट्ठा होना शुरू हो गया। जैसे ये पैन को छोड़ना स्टार्ट कर देते हैं ना, इस तरह से इकट्ठा होने लग जाता है। उतनी देर के लिए हम इसको पका लेंगे। ओवर कुक हमने इसको नहीं करना, पूरी तरह से इसको ड्राई नहीं करना, सुखाना नहीं है। तो लास्ट में हम इसमें एक छोटा चम्मच डाल रहे हैं देसी घी। बस इतना का घी हम इसमें डालेंगे और इसको घी डालने के बाद ना इसको एक मिनट के लिए और पका लेंगे। तो अभी ये देखिए मिक्सचर ने पूरी तरह से पैन को छोड़ दिया, इस तरह से ये इकट्ठा होने लग गया। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और जिसमें थाली या ट्रे में आपने बर्फ़ी जमानी है ना, उसको थोड़ा सा घी से ग्रीस कर लेना और बर्फ़ी वाला मिक्सचर उसमें फैलाकर इस तरह से सेट कर देना। अब आप चाहें तो इसके ऊपर थोड़े से ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं और इसको आपने दो से तीन घंटे के लिए चाहे तो बाहर ही रख देना या फिर इसको एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देना। तो मैंने इसको दो से तीन घंटे के लिए बाहर ही छोड़ दिया था। उसके बाद ये देखिए बर्फ़ी बिल्कुल अच्छी तरह से जम चुकी है। तो अभी हम इसके पीसेस कट कर लेते हैं और कट करने से देखिए आपको पता चल रहा होगा कितनी ज़्यादा सॉफ्ट ये वाली बर्फ़ी है जो बनकर तैयार हुई है। और मैं इसकी गार्निशिंग देखिए इस तरह से ना बादाम को बीच में से कट करके वो मैंने इसके ऊपर लगा दिया। आप जैसे भी चाहें इसकी गार्निशिंग कर सकते हैं। और अभी मैं आपको ना इसका एक पीस तोड़कर भी दिखाती हूँ जिससे आपको इसका टेक्सचर पता चल जाएगा। ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट और दानेदार ये वाली बर्फ़ी है जो बनकर तैयार होती है। और इस बर्फ़ी को ना आप आराम से जो फ्रिज में हफ्ता भर के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। इसी तरह से हम जो दूसरी मिठाई बनाने वाले हैं, ये वाली मिठाई भी इंस्टेंट बन जाती है और खाने में ये बहुत पौष्टिक है। तो इस मिठाई को बनाने के लिए हमने सबसे पहले जो तीन कप लेने हैं फूल मखाने। मखाने आपको बहुत ईजिली मार्केट में मिल जाएंगे। तो ये हमने इसके लिए तीन कप हैं जो मखाने ले लिए हैं। अब हम इनको चार से पाँच मिनट के लिए गैस के लो फ्लेम पे ड्राई रोस्ट कर लेंगे। जैसे ही अच्छे क्रिस्पी हो जाएंगे उसके बाद हमने गैस का फ्लेम है जो बंद कर देना है। अब हमने एक मिक्सर जार में ना दस से बीस डालने हैं काजू। आप जो भी ड्राई फ्रूट्स चाहें इसमें ऐड कर सकते हैं। और इसी के साथ हमने जो मखाने रखे हुए थे वो भी सारे इसमें डाल देंगे। और इसी के साथ दो चम्मच हम इसमें डालेंगे नारियल का बुरादा। मखाने आपने ना इसमें ठंडा करने के बाद डालने हैं। और साथ में ही हम आधा कप डाल रहे हैं इसमें गुड़ मीठा। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा ज़्यादा भी कर सकते हैं। और गुड़ को ना आपने पहले छोटे टुकड़ों में ज़रूर तोड़ लेना है। और इसी के साथ आधा कप हम इसमें डालेंगे दूध। उबला हुआ ये दूध है और ना तो ये गर्म है ना ही फ्रिज का ठंडा, नॉर्मल टेम्परेचर पे रखा हुआ था। तो अब हम इन सबको पीस कर ना इस तरह से देखिए कितना सॉफ्ट सा इसका एक है पेस्ट बना लेंगे। बहुत ही स्मूथ सा इसका पेस्ट बन गया। अब हम पैन में आधा कप दूध और डाल देंगे। तो आधा कप दूध हमने डालने के बाद उसमें एक उबाल आने देना है। जैसे ही दूध में उबाल आ जाता ना तो हमने ये जो मिक्सचर बनाकर रखा हुआ था ये सारा इसमें डाल देंगे।
और अब हमने इसको लगातार चलाते हुए पकाना है तो इसको पकाने में भी जो ज़्यादा टाइम नहीं लगता, बहुत ही जल्दी ये पैन को छोड़ना स्टार्ट कर देता है। तो जैसे जैसे आप इसको चलाते जाओगे ना, ये देखिए धीरे धीरे इसका टेक्सचर है जो इस तरह से होना शुरू हो जाएगा। और बिल्कुल ना मावा की तरह सॉफ्ट ये वाली मिठाई है जो बनकर तैयार होती है। दोनों ही मिठाइयाँ जो मैंने आपके साथ शेयर की हैं बहुत ही पौष्टिक हैं, खाने में बहुत ही जो आप कह सकते हैं ना इसको एक तरह से सेहत का खजाना है ये। तो अभी ये देखिए इस तरह से इसने भी पैन को छोड़ना स्टार्ट कर दिया। तो जब मिक्सचर इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा तो बिल्कुल लास्ट में ना आधे से एक चम्मच हम इसमें डालेंगे देसी घी। बहुत ही कम घी में ये मिठाइयाँ जो बनकर तैयार हो जाती हैं। और अगर आप किसी वजह से ये वाला घी भी इसमें स्किप करना चाहते हैं ना तो आप ये भी कर सकते हैं। तो अभी ये देखिए मिक्सचर ने पैन को जो पूरी तरह से छोड़ दिया है। तो अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम हाथों पे ना हल्का सा घी लगाएंगे और इसको आपने हल्के गर्म में ही देखिए इस तरह से थोड़ा सा ना जैसे हम आटा गूंथते हैं ऐसे इसको बिल्कुल सॉफ्ट कर लेना है। इसके बाद हम इसका एक बनाएंगे रोल। आप चाहें तो इसको बर्फ़ी की तरह भी जमा सकते हैं या फिर इस तरह से इसका एक रोल बना सकते हैं। अब ऊपर से इसको हल्का सा प्रेस कर देंगे। इसके बाद हम इसको है ना एल्यूमिनियम फॉइल में एक में इस तरह से कवर करके फ्रिज में जो एक से दो दो घंटे के लिए इसको सेट होने के लिए रख देंगे। और दो घंटे में ये बिल्कुल अच्छी तरह से जम जाता है। तो अभी हमने देखिए इसको फ्रिज में से निकाल लिया है और ये देखिए मिठाई है जो बिल्कुल अच्छी तरह से जमकर तैयार हो चुकी है। अब आप जैसे भी चाहें ना इसकी गार्निशिंग कर सकते हैं। मैं इसके ऊपर चांदी का वर्क लगा रही हूँ। आप चाहें तो ड्राई फ्रूट्स को ना बिल्कुल पिस्ता को बारीक पीस के उसमें भी इसको रोल कर सकते हैं। तो अभी हम इसके इस तरह से देखिए पीसेस कट कर लेंगे और ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट ये वाली मिठाई है जो बनकर तैयार हुई है। इसी तरह से हम इसके बाकी सारे पीसेस हैं वो भी कट करके तैयार कर लेंगे और मैं तोड़कर इसका टेक्सचर भी दिखाती हूँ आपको। देखकर पता चल जाएगा कितनी ज़्यादा सॉफ्ट ये वाली मिठाई भी बनकर तैयार हुई है और इसे भी आप हफ्ता भर के लिए ना फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको आज की ये रेसिपीज़ अच्छी लगी होंगी। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जल्दी हम लोग मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ।